लाल सागर में हूती का खत्रा हो या दक्षिनी अफ्रीका के छोर कैप आफ गुड हॉप से गुजरने वाले मालवागों की सुरक्षा भारती नेवी समंदर के नए पहरेदार और रक्षक के तौर पर अपनी जिम्बदारी निभा रहा है सबसे तेजी से अगर इस समुदरी शेतर में सुरक्षा प्रधान कर रहा है तो वो भारती नेवी के वार्डशिप और डिस्ट्रॉयर ही है सुरक्षा को लेकर दुनिया इस शेतर में भारत के भरोसे है भारत समंदर का नया रखवाला बन गया है इसराइल हमास के बीच जंग चल रही है होती विद्रोही हमास के समर्थन में लाल सागर में मालवाहक जहाजों को निशाना बना रहे है मालवाहकों की सुरक्षा के लिए अरब सागर में तैनात भारती नौसेना की डिस्ट्रॉयर आइनेस कोची और आइनेस कलकाता, मोरमुकाई, अदन की खाडी से गुजरने वाले मालवाहकों को ना सिर्फ सुरक्षा अप्रदान कर रहे हैं बलकि हूती के हमलों का जवाब भी दे रहे हैं होती के हमलों का जबाब देने के लिए मालदीव से तनातनी के बाद भारत ने आयनेस जटायू को कमीशन दिगे आ है आयनेस जटायू अरप सागर के साथ हिंद महा सागर शित्रपन निगरानी कर रहा है अमेरिका ही नहीं ग्योरपिय देश भी अब अरप सागर से लेकर अफ्रीका के पूर्वी छोर कैप आफ गुड हॉप में समुद्री लुटेरों से सुरक्षा के लिए भारती नेवी की तरफ देखती है अमेरिकी सेंट्रल कमांड सेंटर कई बार भारती नौसेना से आफ़त में फसे मालवाकों को बचाने समुद्री लुटेरों के खिलाफ एक्षन लेने के लिए भारती नौसेना पन निर्भर हो गया है भारतिय नौसेना ने पिछले बचाव अभ्यानों में जिस तेजी से काम किया है उसने अमेरिका और नाटो को भी पीछे छोड़ दिया है भारतिय नौसेना ने अरब सागर में आने वाले वैवसाइक जहाजों की सुरक्षा बढ़ा दी है इसके लिए सेना ने अरब सागर में चार वार्शिप तैनात किये हैं यह फैसला 23 दिसंबर को साउधी में भारत आ रहे जहाज पर हुए ड्रोन अटैक के बाद लिया गया नौसेना प्रमुक एड्मिरल आर हरी कुमार ने हर संदिक्त गतिविदी पर कड़ी नजर रखने को कहा है